Hi friends, welcome हमारे GS India YouTube channel पर। Today we have selected test number 333। Friends, ये हमारा टेस्ट नंबर 333 है और आज का टॉपिक है Nutrition During Pregnancy and Lactation, गर्भावस्था और स्तनपान के दौरान पोषण। काफ़ी अच्छा टॉपिक होगा आपके लिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होंगे। इसमें प्रीवियस ईयर के सॉल्व क्वेश्चन भी इंक्लूडेड किए गए हैं। सभी नर्सिंग परीक्षाओं के लिए very very important role play करेंगे। ऑल स्टेट के जितने भी CHO Exams होती हैं उसके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। ऑल स्टेट के ANM Exams के लिए, Staff-Nurse Exams के लिए, MPCHO Exams के लिए, राजस्थान CHO Exams के लिए, UPCHO Exams, Bihar CHO Exams के लिए, ऑल स्टेट के मध्य प्रदेश, झारखंड जितने भी एग्जाम्स होते हैं सभी के लिए very very important role play करेंगे, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। ओके, और जो भी स्टूडेंट इंटरेस्टेड है हमारी ऑनलाइन पेड क्लासेज लेना चाहते हैं वो इस नंबर पे संपर्क करेंगे। अपना नाम, अपने ज़िले का नाम लिखकर मैसेज करेंगे। ये व्हाट्सअप नंबर दिया गया 6306782918। जो अभी फीस रखी गई है, अभी जो हाल ही में फीस चल रही है वो तीन हज़ार रुपये है कंप्लीट कोर्स के लिए। आपके CHO कोर्स के लिए, MPCHO, Rajasthan CHO, UPCHO, Bihar CHO के लिए जो कंप्लीट कोर्स के लिए जो फीस है वो तीन हज़ार रुपये मात्र रखी गई है। आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ाया जाता है। आपको पहले थ्योरी पढ़ाई जाती है, बाद में एमसीक्यू पढ़ाए जाते हैं। ठीक है, तो जो भी इंटरेस्टेड स्टूडेंट हैं या एएनएम की क्लास लेना चाहते हैं तो उसके लिए चौबीस सौ रुपये फीस है। ठीक है, कंप्लीट कोर्स के लिए। तो इस नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं इफ़ यू इंटरेस्टेड. ओके, तो देखिएगा ये क्वेश्चन सभी नर्सिंग परीक्षाओं के लिए very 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 important role play करेंगे, जैसे कि पीजीआई एग्जाम्स के लिए, एमपीएचडब्ल्यू एग्जाम्स के लिए, स्टाफ नर्स CHO सभी के लिए, BSc nursing, post BSc nursing के एंट्रेंस एग्जाम्स के लिए, पीसीएस नर्सिंग ऑफिसर एग्जाम्स के लिए, मेल स्टाफ नर्स के लिए, ईएसआईसी नर्सिंग एग्जाम्स के लिए, सभी के लिए very very important role play करेंगे। चलिए सॉल्व करते हैं क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट ये आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर आप पहला पढ़िए, फिर आंसर बताइए और लास्ट बताइए आपने कितने क्वेश्चन सही किए। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, गर्भावस्था के दौरान अनुशंसित प्रोटीन है, बताइए कितनी प्रोटीन दी जाती है। Recommended protein during pregnancy is, select कीजिए राइट आंसर क्या होगा। गर्भावस्था के दौरान अनुशंसित प्रोटीन है, कितनी प्रोटीन दी जाती है गर्भावस्था के दौरान अनुशंसित प्रोटीन। अगर आपको आंसर आए तो ज़रूर बताइए, इससे आपका टेस्ट कॉन्फिडेंस अच्छा होता है। ठीक है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। क्या? सिक्सटी ग्राम, साठ ग्राम पर डे के हिसाब से गर्भावस्था के दौरान प्रतिदिन जो रिकमेंडेड है अनुशंसित प्रोटीन की मात्रा होती है वो लगभग साठ ग्राम होती है। कई जगह डाटा में थोड़ा वेरिएशन है, ठीक है, थोड़ा वेरिएट है डाटा, लेकिन साठ ग्राम इज द राइट आंसर. ठीक है, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। यहाँ पर देख सकते हैं पचहत्तर ग्राम भी दिया गया था, लेकिन यहाँ पर चेंजमेंट किया गया है। ठीक है, तो ये क्या है, सिक्सटी ग्राम आंसर राइट माना जाएगा। ठीक है, सिक्सटी ग्राम आंसर राइट माना जाएगा, तो ऑप्शन ए ही इसका राइट आंसर होगा। ओके, यहाँ पर आप नोट पर देख सकते हैं, लिखा गया है during pregnancy you should get a minimum of 60 gram of protein a day. एक दिन में आपको pregnancy के दौरान कम से कम 60 ग्राम लेना चाहिए, कम से कम आपको 60 ग्राम प्रोटीन लेना चाहिए। मिनिमम पढ़ रहे हैं एटलीस्ट, ठीक है। ये लिखा है which will account for approximately 20% to 25% of your calorie intake. ये जितनी भी आप कैलोरी लेते हैं उसका ये 20 से 25% होगा। कितना होता है? 20 से 25% के, के आसपास ये होगा, ठीक है। तो आपको कितना कम से कम लेना है, 60 ग्राम कम से कम प्रोटीन की ज़रूरत पड़ती है एक दिन में गर्भवती महिला को। ओके, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। यह है आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर दूसरा, पढ़िए फिर आंसर बताइए। क्वेश्चन नंबर सेकेंड, शिशु का पूरक आहार किस उम्र में शुरू किया जा सकता है? Complementary feeding of infant can be started at the age of, बताइए क्या होगा राइट आंसर इसका। आपको यहाँ पर मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर सेलेक्ट करना है। देखिए यहाँ पर दो ऑप्शन आ गए हैं, ठीक है, यहाँ पर दो ऑप्शन आ गए हैं, 6 मंथ 3 मंथ। आप, आप अपने हिसाब से बता सकते हैं जो भी आपको लगे कि हाँ ये राइट आंसर होगा, ठीक है। दो ऑप्शन यहाँ पर एक जैसे हैं, बशर्ते आपको तीन में से कोई सिलेक्ट कर लेना एक आंसर। इसका राइट आंसर ऑप्शन डी होगा या ऑप्शन ए होगा, क्या होगा? छः महीने, ठीक है, छः महीने इसका राइट आंसर माना जाएगा। Okay, six month is the right answer होगा, यहाँ पर छः महीने इसका राइट आंसर माना जाएगा। ओके, ऑप्शन ए और डी दोनों में से टाइपिंग मिस्टेक है, ठीक है, डबल हो गया है, ठीक है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है सिक्स मंथ में। शिशु का पूरक आहार किस उम्र में शुरू किया जा सकता है? तो सिक्स मंथ में शुरू किया जा सकता है। ओके, अब आप यहाँ पर क्वेश्चन में देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर टू पर एडिट कर दिया गया है, ठीक है। तो आप ध्यान रखिएगा ऑप्शन डी इसका राइट आंसर माना जाएगा। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा कितना? छः महीने, ठीक है। शिशु का पूरक आहार किस उम्र में शुरू किया जा सकता है? तो ये ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा, सिक्स मंथ पर शुरू किया जा सकता है, ठीक है। यहाँ पर एडिट कर दिया गया है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर माना जाएगा। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है आफ्टर सिक्स मंथ, ठीक है। ये लिखा है exclusive breast feeding for the first six month of the life. अगर आपसे पूछा जाए कि एक्सक्लूसिव जो ब्रेस्ट फीडिंग की जाती है या कराई जाती है वो कितने महीने के लिए कराई जाती है, तो इसका आंसर होता है पहले छः महीने के लिए कराई जाती है, ठीक है, पहले छः महीने के लिए कराई जाती है। ओके, नेक्स्ट ये है यहाँ पर and introduction of the nutritionally adequate and safe completely solid food at the six month together with the continue breast feeding up to two years of the age और बियॉन्ड। इसका मतलब ये है कि आपको कम से कम छः महीने तक, छः महीने तक डब्ल्यू एच ओ रिकमेंडेड करता है कि आपको सिर्फ स्तनपान कराना चाहिए, मतलब बेबी को सिर्फ दूध पिलाना चाहिए, ठीक है। फिर इसके बाद डब्ल्यू एच ओ कहता है कि अगर आप कम्प्लीमेंट्री फूड देना चाहते हैं या सॉलिड फूड बेबी को देना चाहते हैं तो छः महीने से आप शुरू कर सकते हैं, छः महीने से शुरू कर सकते हैं या छः महीने के जस्ट बाद में या छः महीने से आप शुरू कर सकते हैं, लेकिन उसके साथ आप ब्रेस्ट फीडिंग भी कराएंगे। लिखा है with continue breast feeding up to two years, आपको दो साल तक ब्रेस्ट फीडिंग करानी चाहिए इसके बाद तक भी, यहाँ लिखा है और बियॉन्ड, ठीक है, या आप इसके बाद तक भी ब्रेस्ट फीडिंग करा सकते हैं। ओके, तो समझ में आ गई होंगी बातें।
जब आपसे पूछा जाए कि एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग कितने दिन तक कराना चाहिए, तो पहले छः महीने तक, ठीक है। अगर आप उसे कम्प्लीमेंट्री फूड देना चाहते हैं तो छः महीने से शुरू करेंगे और साथ में ब्रेस्ट फीडिंग भी कराएंगे। ये कितने दिन तक कराएंगे आप? दो साल तक कराएंगे या इसके बाद तक भी आप करा सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पर, और बताइएगा ब्रेस्ट फीडिंग के लाभ क्या होते हैं, शिशु को क्या लाभ होते हैं, ब्रेस्ट फीडिंग के शिशु को, इन्फेंट को, जो बेबी होता है उसको क्या लाभ होते हैं, आप कमेंट बॉक्स में हमें बताएंगे क्या बेनिफिट होते हैं। क्वेश्चन नंबर है ये आपकी स्क्रीन पर तीसरा, पढ़िए फिर आंसर बताइए। क्वेश्चन नंबर थर्ड, गर्भवती महिलाओं के लिए कैल्शियम मिलीग्राम पर डे के हिसाब से पर्याप्त मात्रा कितनी होती है, बताइए राइट आंसर। अप्रोप्रिएट जो भी आंसर आपको लगे वो आप सेलेक्ट कीजिएगा, ठीक है, जो भी आपको अप्रोप्रिएट आंसर लगे यहाँ पर। What is the adequate intake of the calcium mg per day for pregnant women, for a pregnant women, क्या होगा इसका राइट आंसर, सेलेक्ट कीजिए राइट आंसर। देखिए इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा एटलीस्ट कम से कम एक हज़ार लेना चाहिए एम जी पर डे के हिसाब से कैल्शियम, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा, ठीक है, वन थाउजेंड कम से कम, ज़्यादा ना मिले, कई जगह तो बारह सौ रिकमेंडेड किया जाता है, ठीक है, बारह सौ को रिकमेंडेड किया जाता है, लेकिन कम से कम डाटा माना जाएगा आंसर, ठीक है, कम से कम एक हज़ार, ठीक है, कम से कम एक हज़ार एम जी पर डे के हिसाब से लेना चाहिए गर्भवती महिला के लिए कैल्शियम, कैल्शियम में मिली एम जी पर डे के हिसाब से एक हज़ार, ठीक है, एम जी पर डे के हिसाब से उसे लेना चाहिए। यहाँ पर देख सकते हैं एक पॉइंट लिखा गया है, वाइल यू आर प्रेग्नेंट, जब आप प्रेग्नेंट होंगे try to get at least one thousand M G of calcium every day. आपको कितना कैल्शियम लेना चाहिए, एक हज़ार एम जी पर डे के हिसाब से कम से कम लेना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पर, मतलब इतना आपके लिए पर्याप्त है एक हज़ार। क्वेश्चन नंबर है आपकी स्क्रीन पर फोर, क्वेश्चन नंबर आप फोर पढ़िए फिर आंसर बताइए। स्तनपान कराने वाली माताओं के लिए कितनी कैलोरी की सिफारिश की जाती है, how many calories are recommended for breast feeding mothers, क्या है इसका राइट आंसर, सिलेक्ट कीजिए आप राइट आंसर। स्तनपान कराने वाली माताओं के लिए कितनी कैलोरी की सिफारिश की जाती है, how many calories are recommended for the breast feeding mothers, select कीजिए आप राइट आंसर जो भी आपको लगे। ऑप्शन देखिए हो सकता है थोड़ा बहुत वेरिएट हो, आपके अकॉर्डिंग ऑप्शन ना हो, ठीक है, लेकिन फिर भी आप यहाँ पर अप्रोप्रिएट आंसर सेलेक्ट करेंगे कि जो बेस्ट आंसर हो वो आप, जैसे कि कमीशन हमेशा आपसे कहता है जब भी आपको ऑप्शन दो एक जैसे लगे तो दोनों में से दो जो सबसे बेस्ट होगा वो आप आंसर बताएंगे बेस्ट, ठीक है, या आप अप्रोप्रिएट आंसर बताएंगे, ठीक है। अप्रोप्रिएट का मतलब होता है लगभग में उसके आसपास। तो क्या होगा राइट आंसर इसका, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा पच्चीस सौ। कितना लिखा है, पच्चीस सौ कैलोरी की ज़रूरत पड़ेगी यहाँ पर। स्तनपान कराने वाली माताओं के लिए कितनी कैलोरी की सिफारिश की जाती है, पच्चीस सौ कैलोरी की सिफारिश की जाती है। Option D is the right answer, option D इसका राइट आंसर होगा। ओके, अब यहाँ पर देख सकते हैं भारत में ज़्यादातर डॉक्टर द्वारा, डॉक्टर जो होता है दूसरी और तीसरी तिमाही में प्रतिदिन अतिरिक्त जो एडिशनल कैलोरी की सलाह देते हैं डॉक्टर, वो 300 कैलोरी की सलाह देते हैं। यहाँ पर एक पॉइंट एक्सटर्नल आपको बताया गया एक्स्ट्रा, ठीक है। कितनी कैलोरी की सलाह देते हैं? तीन हज़ार, सॉरी, तीन सौ कैलोरी की सलाह देते हैं। अगर हम एक जनरली मान लें गर्भावस्था के दौरान मान लें कि 2500 एक महिला लेती है, ठीक है, 2500 कैलोरी एक महिला लेती है गर्भावस्था के दौरान 2500, तो अगर 300 अतिरिक्त दे दी जाएगी उसे, ठीक है, मान लो कि 300 अतिरिक्त दे दी गई सेकेंड ट्राइमेस्टर या थर्ड ट्राइमेस्टर में, तो ये पच्चीस तीन अट्ठाईस सौ हो जाएगा। कितना हो जाएगा? 2800 कैलोरी हो जाएगी। समझ में आ गई बात आपको? अगर आपसे पूछ लिया जाए कि आप कितना देंगे, अगर आपसे पूछ लिया जाए कि आप सेकेंड ट्राइमेस्टर में एक गर्भवती महिला को कितना देंगे कैलोरी, तो आप ध्यान रखिएगा 2800 कैलोरी देंगे, ठीक है। थर्ड ट्राइमेस्टर में कितना देंगे? 2800 कैलोरी देते हैं थर्ड ट्राइमेस्टर में भी। या यूँ कहेंगे जैसे कि मैंने बताया आपको सेकेंड ट्राइमेस्टर में, यहाँ पर आप वीडियो को स्किप मत करिए, ठीक है, क्योंकि आपके लिए नॉलेज नॉलेजेबल ये पॉइंट है। अगर आपसे पूछा जाएगा कि जनरली 2500 देते हैं, 2500 में क्या करेंगे, 300 अतिरिक्त देते हैं, 2500 में कितना जोड़ेंगे 300, तो ये हो जाएगा 2800 कैलोरी। कितना? ये सेकेंड ट्राइमेस्टर के लिए इतना होगा, सेकेंड दूसरी तिमाही के लिए इतना होगा। अब हम बात करते हैं थर्ड ट्राइमेस्टर के लिए। थर्ड ट्राइमेस्टर में जनरली कितना होता है? 2500 होता है, लेकिन थर्ड ट्राइमेस्टर में 350 कर दिया जाता है जनरली, ठीक है। 300 भी कहीं कई जगह ऐड किया जाता है, लेकिन अगर आपसे मुख्य रूप से पूछ लिया जाए थर्ड ट्राइमेस्टर और ऑप्शन में 2800, 2850 ऐसा लिखा हो, ठीक है, तो आपका आंसर 2850 वाला सही माना जाएगा, ठीक है, क्योंकि 350 होता है उसमें, तीसरे में 50 और ज़्यादा बनाया जाता है, ठीक है। तो 2500 ये हो गया, 2500 में 300 प्लस करेंगे तो ये 2850 कैलोरी दिया जाता है, ठीक है, 2850 कैलोरी होता है। समझ में आ गई बात? जनरली कितना होगा? 2800 कैलोरी, ये सामान्यतः होता है 2800 कैलोरी होता है। लेकिन क्वेश्चन देख लीजिए, यहाँ पर क्या पूछा गया है, लेक जो ब्रेस्ट फीडिंग कराती है माँ, ठीक है, उसके लिए यहाँ पर ऑप्शन में 2800 नहीं है, 2500 दिया गया। कितना दिया गया? 2500, इसलिए ऑप्शन में ये 2500 सही माना गया, ठीक है। अगर 2800 होता तो 2800 हम सही मानते, फिर 2800 और 2500 में दोनों में से कोई एक ही लिखा होता, 2000 तो लिखा मिलेगा, 2000 लिखा होगा, लेकिन 2800 या 2500 में दोनों एक ही लिखे होंगे, क्योंकि ये भी आंसर सही होता है, वो भी आंसर सही होता है, क्योंकि ये जनरली 2500 होता है और 300 अतिरिक्त दिया जाता है, 300 अतिरिक्त दिया जाता है, ये सेकंड ट्राइमेस्टर के लिए होता है, पच्चीस तीन अट्ठाईस सौ हो जाता है, कितना? 2800 कैलोरी दी जाती है। अगर थर्ड की बात कर देते हैं तो इसमें क्या होता है, 2500 तो जनरली होता है, 2500 में क्या करते हैं, 350 और जोड़ देते हैं, तो ये 2850 हो जाता है, कितना? 2850 हो जाता है, ठीक है। तो समझ में आ गई बात, 2850 दिया जाता है। तो इस हिसाब से अगर आपको ऑप्शन में जैसे मिल जाए तो उसी हिसाब से आप सेलेक्ट कर लेना अकॉर्डिंग। समझ गए होंगे क्या इसमें थ्योरी थी, क्या चीज़ें बतानी थी, ठीक है, जान गए होंगे। अगर फिर भी समझ में नहीं आया कोई पॉइंट आप, तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है, हमसे। अब यहाँ पर देखिएगा क्वेश्चन नंबर है आपकी स्क्रीन पर 5, पढ़िए फिर आंसर बताइए। नवजात शिशुओं को आमतौर पर दिन में कितनी बार दूध पिलाने की आवश्यकता होती है?
How many times a day do newborns generally need to feed? क्या होगा इसका राइट आंसर? मतलब नवजात जो शिशु होते हैं आमतौर पर दिन में कितनी बार उन्हें दूध पिलाने की आवश्यकता होती है नवजात शिशुओं को? बताइए राइट आंसर क्या होगा, सेलेक्ट कीजिए इसका राइट आंसर। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये आपके एग्जाम्स के लिए, ठीक है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये आपके एग्जाम्स के लिए। ओके, देखिए इसका जो राइट आंसर है, जो अप्रोप्रिएट आंसर है और सबसे बेस्ट आंसर है वो है ऑप्शन बी। क्या है ऑप्शन बी? आठ से बारह बार, आठ से बारह बार, ठीक है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। ये क्वेश्चन काफ़ी अच्छा है। नवजात शिशुओं को आमतौर पर दिन में कितनी बार दूध पिलाने की आवश्यकता होती है? आठ से बारह बार। एग्जैक्ट आंसर कोई नहीं होगा, रेंज डाटा ध्यान रखना है, ठीक है, ठीक है, रेंज डाटा ही ये काम आएगा आपके। आठ से बारह बार ये अप्रोप्रिएट आंसर है, बेस्ट आंसर है आपके लिए, ठीक है, आठ से बारह बार। जो भी पॉइंट है नीचे दिए गए हैं, आप वहाँ पर देख लीजिए डिटेल्स में। देखिएगा यहाँ पर दो तीन पॉइंट डिफाइन किए गए हैं, इन्हें समझिए आप। ये लिखा है new born baby should breast feed eight to twelve times per day for about the first month. पहले महीने अगर बेबी की ज़रूरत पड़ती, जो बेबी होता है जैसे जन्म लेता है तो पहले महीने उसे आठ से बारह बार दूध पिलाना चाहिए एक दिन में, ठीक है, आठ से बारह बार ब्रेस्ट फीडिंग करानी चाहिए एक दिन में। ओके, अब देखिए नेक्स्ट पॉइंट लिखा है यहाँ पर, by the time your baby is one two month. जब भी आपका बेबी एक महीना क्रॉस कर जाता है, एक से दो महीने का होता है, एक से दो महीने का जब हो जाता है तो इसमें उस बेबी को आप सात से नौ बार एक दिन में ब्रेस्ट फीड करा सकते हैं, ब्रेस्ट फीडिंग करा सकते हैं सात से नौ बार। आप अपने बेबी, जब आपका बेबी एक से दो महीने के बीच में हो जाएगा तो आप अपने बेबी को दूध पिलाएंगे कितनी बार? सात से आठ बार, सॉरी सात से नौ बार के आसपास, ठीक है, सात से नौ बार एक महीने के बाद आप उसे पिलाएंगे एक से दो महीने के बीच में, सात से नौ बार। अगर वो एक महीने के अंदर का है तो उसे आठ से बारह बार ज़रूरत पड़ती है। समझ में आ गई होंगी बातें, ये दोनों तीनों बातें लिख लेना, सभी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। मुश्किल है जो आपको ऐसे पॉइंट मिलते हैं कहीं, ठीक है, और बहुत आप कन्फ्यूजन में रहते हैं कि पता नहीं क्या होगा आंसर, क्या नहीं होगा। तो जो भी पॉइंट हमारे द्वारा आपको बताया जा रहा है ये पॉइंट लिख लेना आप, ठीक है, काफ़ी आपको सहायता मिलेगी एग्जाम्स में। क्वेश्चन नंबर है सिक्स, किलोसिस किस कमी से संबंधित है? सॉरी यहाँ पर एसोसिएटेड है, किससे संबंधित है बताइएगा, किलोसिस किसकी कमी से संबंधित है? Which deficiency is associated with cheilosis. Cheilosis के बारे में मैंने कई बार जिक्र किया है अपने चैनल्स पर और बताया भी है आप लोगों को, तो बताइए आप राइट आंसर क्या होगा किलोसिस, ठीक है। किलोसिस ये विटामिन से दिए गए हैं, कुछ इन्हीं विटामिन में से आप राइट आंसर सेलेक्ट करेंगे। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है, क्या है ऑप्शन बी। बहरहाल ये विटामिन बी टू की वजह से हो जाता है किलोसिस। किसकी वजह से होता है? विटामिन बी टू की वजह से किलोसिस हो जाता है। यहाँ पर देखिए इसे हम राइबोफ्लेविन भी कहते हैं, क्या कहते हैं? Riboflavin deficiency is often associated with the cheilosis. ये लिखा है chapping and the fissuring of the lips. इसमें क्या होता है, होंठ क्या होते हैं आपके चिटक जाते हैं, फट जाते हैं, और जो किलोसिस में क्या होता है, जो मुंह का कॉर्नर होता है ना, मुंह का कॉर्नर, कॉर्नर ये कट जाते हैं, ये मुंह के जो कॉर्नर होते हैं ये कट जाते हैं। और लिप्स में क्या होता है, दरारें पड़ जाती हैं, ठीक है, ये ओंठ फटने लगते हैं। ये विटामिन बी टू की कमी से होता है, या इसे हम केमिकल नेम के रूप में राइबोफ्लाविन कहते हैं। क्या कहते हैं, राइबोफ्लाविन। लेकिन यहाँ पर डिफाइन नहीं किया गया था इस तरह बी वन बी टू इस तरह नहीं, तो बी हम समझ लेते हैं, बी के अंतर्गत बहुत सारे विटामिन आते हैं, ठीक है, कॉम्प्लेक्स ग्रुप में काफ़ी, तो आप इतना समझिएगा राइबोफ्लाविन की वजह से मुख्यतः ऐसा देखा जाता है। क्वेश्चन नंबर है आपकी स्क्रीन पर सेवन, क्वेश्चन नंबर आप सेवन पढ़िए फिर आंसर बताइए। शिशु किस महीने में अपने जन्म के वजन से दुगना हो जाता है? अपने जन्म का वजन का दुगना हो जाता है। The infant double his her birth weight at which month? क्या होगा इसका राइट आंसर? सिलेक्ट कीजिएगा राइट आंसर आप। The infant double his her birth weight at which month? शिशु किस महीने में अपने वजन जन्म के वजन का डबल हो जाता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये एग्जाम्स में कई बार पूछा जा चुका है ये क्वेश्चन, ठीक है। इसका राइट आंसर ऑप्शन ए है, क्या? फाइव मंथ। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। पाँच महीने में जो बेबी जब से जन्म लेता है ना, जैसे कि मान लो कि वो तीन के जी का है तो पाँच महीने में क्या होगा, वो छः के जी का हो जाएगा। फाइव मंथ में क्या होगा, छः के जी का हो जाएगा। समझ में आ रही बात आपको? जैसे कि जान मान लो कि सामान्यतः जो बेबी जन्मा वो कितने के जी का था, तीन के जी का, तो पाँचवें महीने में वो कितने के जी का हो जाएगा, वो डबल हो जाता। यहाँ पर लिखा है शिशु किस महीने में अपने वजन से दुगना हो जाता है, तो वो छः महीने में छः के जी वजन हो जाएगा उसका पाँचवें महीने में, ठीक है, पाँचवें महीने में छः के जी हो जाएगा। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है उसका तीन गुना वजन अपने जन्म के वजन का तीन गुना हो जाएगा कितने महीने पर होगा, ठीक है। आप ये कमेंट बॉक्स में हमें बताएंगे, हम सभी के कमेंट चेक करते हैं किसने क्या रिप्लाई दिया है, किसने क्या आंसर दिया है, तो आपको बताना है ट्रिपल हो जाएगा, ठीक है। जो जन्म का वजन होगा, ठीक है, उसी वजन का वो ट्रिपल हो जाएगा, तीन गुना हो जाएगा। आपको बताना है कि वो कितने महीने पर ट्रिपल हो जाता है बेबी का वजन अपने जन्म के वजन का, ठीक है। ये आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे और हम रिप्लाई करेंगे आपको, ओके, जैसे हमें टाइम मिलता है, लेकिन फिर भी आप कोशिश करेंगे बताने का, ठीक है। हम सबके कमेंट देखते हैं, ठीक है, और लगभग लगभग सभी को हम जानते हैं जो भी हमारे चैनल्स पर डेली विजिट करते हैं, ओके। क्वेश्चन नंबर है एट आपकी स्क्रीन पर। जन्म के बाद पहले दिन शरीर द्वारा बनाए गए दूध का एक निश्चित नाम होता है, यह क्या है बताइए ऑप्शन के according. The milk made by the body in the first day after birth has a certain name, what is it? बताइए ये क्या है। जन्म के बाद पहले दिन शरीर द्वारा बनाए गए दूध का एक निश्चित नाम होता है, यह क्या है, क्या कहते हैं इसे बताइए। राइट आंसर जो भी आपको लगे आप सेलेक्ट कीजिए राइट आंसर।
बताइए राइट आंसर क्या होगा इसका। देखिए काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है, कोलेस्ट्रम कहा जाता है भाई, कोलेस्ट्रम कहा जाता है। और ये कई बार एग्जाम्स में पूछा जा चुका है, एग्जाम्स में जो कोलेस्ट्रम होता है, ठीक है, ये कितने दिन तक मतलब माना जाता है, जो फर्स्ट मिल्क ऑफ मदर्स होता है आफ्टर डिलीवरी, ठीक है, उसे हम कोलेस्ट्रम कहते हैं, ठीक है, उसे हम कोलेस्ट्रम कहते हैं। या कितने घंटे या कितने दिन के लिए जो दूध होगा या उसे हम कोलेस्ट्रम कहेंगे। तो ये आप कमेंट बॉक्स में हमें बताएंगे, ठीक है, कमेंट बॉक्स में बताएंगे। ऑलरेडी मैंने चैनल्स में पढ़ाया हुआ है, तो जो भी नए स्टूडेंट हैं वो क्या करेंगे, हमारे चैनल्स के अन्य सभी वीडियो देखेंगे, वीडियो वाले सेक्शन में जाके या GS India नर्सिंग डाल देना, आपको सारे वीडियो मिल जाएंगे। क्वेश्चन नंबर नाइन है आपकी स्क्रीन पर, उन माताओं के लिए स्तनपान की सिफारिश नहीं की जाती है जो हैं, breast feeding is not recommended for mothers who have. बताइएगा राइट आंसर क्या होगा इसमें। उन माताओं के लिए स्तनपान या ब्रेस्ट फीडिंग की सिफारिश नहीं की जाती है जो हैं, क्या हैं? ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा, एचआईवी से जो ग्रसित होती हैं उनके लिए, ठीक है, उन माताओं को सिफारिश नहीं की जाती कि आप ब्रेस्ट फीडिंग कराइए, ठीक है। सामान्यतया ब्रेस्ट फीडिंग के लिए एचआईवी पॉजिटिव महिलाओं को नहीं कहा जाता कि आप ब्रेस्ट फीडिंग कराइए। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। Okay, option D is the right answer. अब हम चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर टेन। क्वेश्चन नंबर टेन पढ़िए फिर आंसर बताइए। जन्म के समय शिशु का अक्सर कौन सा पोषक तत्व दिया जाता है? अक्सर कौन सा पोषक तत्व दिया जाता है? लिखा है which nutrition is often given to infant at birth. जन्म के समय एक पोषक तत्व दिया जाता है जन्म के तुरंत बाद, तो आपको बताना है कौन सा दिया जाता है। इन ऑप्शन में से आप अपना राइट आंसर सेलेक्ट कीजिए। जन्म के समय शिशु को अक्सर कौन सा पोषक तत्व दिया जाता है? क्या होगा इसका राइट आंसर? कमेंट कीजिए। ये लास्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, लेकिन डिटेल्स है, इस डिटेल्स को आप समझेंगे, ठीक है। देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी। क्या है? Option C is the right answer. ये विटामिन के दिया जाता है भाई। जन्म के समय शिशु को अक्सर कौन सा पोषक तत्व दिया जाता है? तो विटामिन के दिया जाता है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, ऑप्शन सी। ओके, अब थोड़ा सा समझ लेते हैं इसे, ठीक है। नोट करके यहाँ पर दिया गया है, all newborns with birth weight of 1000 gram or more should be administered 1 mg of the vitamin K I M. किस माध्यम से दिया जाएगा? I am, intramuscular दिया जाएगा, ठीक है। ये लिखा है while those weighing less than 1000 gram should be receive the 0.5 mg dose. अगर बेबी का वजन 1000 ग्राम या इससे अधिक है तो उसे हम 1 एम जी डोज देते हैं। किसकी? विटामिन के की। किस रूट से देते हैं? इंट्रामस्कुलर रूट से देते हैं। अगर बेबी का वजन जन्म के समय उसका वजन कितना है, 1000 ग्राम से कम है, तो कितना डोज दिया जाता है उसको? 0.5 एम जी, मतलब हाफ एम जी डोज दिया जाता है। समझ में आ गई होंगी ये बातें आपको।
अगर बेबी का वजन वेट 1000 ग्राम या इससे अधिक है, 1000 ग्राम या इससे अधिक है, तो उसे हम एक एम जी देंगे डोज। कितना देंगे? एक, एक एम जी देंगे। और देंगे कैसे? इंट्रामस्कुलर देंगे। किस रूट से देते हैं ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। इंट्रामस्कुलर दिया जाता है, ठीक है, I am root से हम लोग देते हैं। अगर बेबी का वजन 1000 ग्राम से कम है तो कितना देंगे? 0.5 एम जी डोज दिया जाता है। कितना? 0.5 एम जी। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये सभी पॉइंट समझ में आ गए होंगे। अगर फिर भी कोई पॉइंट आपको अच्छी तरह से समझ में नहीं आया, ठीक है, तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं और आप अपने कमेंट करके अपनी सलाह ज़रूर दिया करें, ठीक है। कोई भी पॉइंट अगर आपको नहीं आया पूरे क्वेश्चन में से, पूरे क्वेश्चन से जितने भी आपने पढ़े, जो भी चीज़ आपको नहीं आई समझ में, आप पूछ सकते हैं हमसे, ठीक है। आप स्वतंत्र हैं पूछने के टाइम मिलने पर आपके लिए ज़रूर उससे रिलेटेड जो भी आप टॉपिक पढ़ना चाहते हैं ज़रूर हमें सजेस्ट कीजिए, उससे रिलेटेड आपको आपके लिए वीडियो बनाए जाएंगे, ठीक है। ओके, कुछ दिनों से मैं थोड़ा बिजी था, इस वजह से वीडियो वगैरह आपको नहीं मिल पा रही थी। अब डेली आपको वीडियो मिलेगी। और हाँ, जो भी स्टूडेंट इंटरेस्टेड है MPCHO की तैयारी कर रहे हैं या करना चाहते हैं, तो हम विद इन टाइम आपके एग्जाम से पहले आपका कोर्स कंप्लीट कर देंगे। इस नंबर पर आप संपर्क कीजिए six three zero six seven eight two nine one eight, ठीक है, तिरसठ जीरो सड़सठ बयासी नौ सौ अठारह। आप इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं राजस्थान CHO की क्लास लेने के लिए, MPCHO, UPCHO, या आप स्टाफ नर्स की तैयारी कर रहे हैं या PGI नर्सिंग की आप तैयारी करना चाहते हैं, ठीक है, PGI नर्सिंग के लिए या किसी आप एंट्रेंस एग्जाम्स के लिए, BSc nursing, post BSc nursing की एंट्रेंस एग्जाम्स या JNM के एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी करें तो आप इसी नंबर पर संपर्क करेंगे। JNM या ANM के लिए आप क्लास लेना चाहते हैं, सभी के बैचेज अलग अलग चलते हैं, सेपरेट हैं, ठीक है। जो भी जिसमें डाटा आता है उन्हें केवल कंबाइंड किया जाता है, बाकी सबके अलग बैचेज चलते हैं, ठीक है। Six three zero six seven eight two nine one eight आप इस नंबर पे संपर्क कर सकते हैं, ठीक है, तिरसठ जीरो सड़सठ बयासी नौ सौ अठारह। ओके, और जो फीस वगैरह है ऑलरेडी मैंने बता दिया है। स्टाफ नर्स CHO की जो फीस है वो तीन हज़ार रुपये है पूरे कंप्लीट कोर्स के लिए। टॉपिक वाइज, सिलेबस वाइज आपको पढ़ाया जाता है, पीडीएफ नोट्स वगैरह सब कुछ आपको प्रोवाइड किए जाते हैं, ठीक है, मात्र तीन हज़ार रुपये में। जो ANM की फ़ीस है वो चौबीस रुपये है। ओके, और जो लोग पीडीएफ नोट परचेज करना चाहते हैं वो भी इसी नंबर पे संपर्क करेंगे, जो नंबर आपकी स्क्रीन पर अभी जस्ट दिया गया था, six three zero six seven eight two nine one eight, तिरसठ जीरो सड़सठ बयासी नौ सौ अठारह पर संपर्क करेंगे। ओके, तो जो भी स्टूडेंट इंटरेस्टेड हैं, अगर चैनल पे आप नए हैं इसे सब्सक्राइब करना, लाइक करना, हो सके तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर इसे शेयर करना, और ज़रूर अपनी राय कमेंट बॉक्स में देना कि आप टॉपिक पढ़ना चाहते हैं, ठीक है। अगर आप विद इन टाइम कोर्स को समाप्त करना चाहते हैं कि हमारा विद इन टाइम कोर्स समाप्त हो जाए, आप हर बार पढ़ते हैं, बार बार फेल हो जाते हैं, ज़रूर आप हमारी पेड क्लासेज लीजिए। आपको यहाँ पर टॉपिक वाइज, सिलेबस वाइज आपको पढ़ाया जाता है, A to Z complete data पढ़ाया जाता है, ठीक है। जो भी आपके एग्जाम्स में क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, अच्छी तरह से आपकी तैयारी हो जाती है और पीडीएफ नोट्स वगैरह भी प्रोवाइड किए जाते हैं, ठीक है। अच्छा, मैं अब क्लास को ओवर करता हूँ। Thanks for watching friend, thank you, bye bye, take care.